इस दिस्टेंस टाइम ग्राफ का एडवांटेज क्या है वह बात करेंगे ठीक है तो चिल्डेंस बिफोर इट वी श्टेडी अबाट दिफ्रेंट टाइम ग्राफ सब टाइप बता है आपको ग्राफ करके बता चुके इससे पहले तब उसे क्या अडवांटेज है तो चिल्डेंस वी से सम एक्जामपल अब दा ग्राफ का कुष्चे से पहला अडवांटेज क्या है अब बच्चों जैसे कोई टेबलर फॉर्म आप यह देख रहे हैं टेबलर फॉर्म में है ठीक है अब इसको देखने में क्या है we are taking more time to decide the object is at uniform speed non-uniform speed और uniform and non-uniform motion ठीक है तो पच्चों ग्राफ क्या आपको नजर आ रहे है देखो एस्टेट लाइन है तो we can easily tell कि it is the uniform motion यह क्या हमारा uniform motion में है अब second जो हम लोग का next advantage है देखो क्या करा है कि the data given table form may give information about the distance move by the object only a certain definite time interval but from the distance time graph we can find the distance move by the object at any point of time ठीक है मतलब table form से देखके तो table में क्या दिया रहता है इसे इस question में आप देखोगे क्या है इस में table में कि वो 2 बज़े 0 km में था 2 30 में 10 में था 3 बज़े 20 में था 3 30 में था यह था आपको यहां जदी हम पूछें कि वो 3 15 में या आपको पूछ दें कि 4 15 में या 3 45 में कितना distance table क्या था तो calculate to children we are doing from this यहां से calculate कर सकते हैं बट वो क्या है it is lengthy and taken more time तो थोड़ा ज़्यादा time लग सकता है और इसी को जदी हम लोग देखें आपको सामने है तो बच्चों देखोगे यह 3 15 में जैसे बोला तो 3 से 3 30 इसके बीच में होगा 3 15 यहां से हम आगे बढ़े उपर यह graph line को जहां से कटा उससे y axis का reading हम लोग देख लिए and we are telling कि the distance cover is 25 it is very easy तो that means कि I children कि we can calculate or conclusion from the graph very easy to compare the tabular form tabular form में जो रहेगा उससे बहुत easy way में हम लोग उसका क्या कर सकते conclusion निकाल सकते किसे graph से third advantage childrens जो है देखो the speed of an object can be obtained from a distance time graph speed हम लोग कहीं भी निकाल सकते हैं easy लिए उसका slope find करके तो चिल्रेंस वेर रिड़ और how to calculate the slope in higher class आप 9 class में जाओगे तो calculate करने का तरीका detail हुआ पढ़ना है ठीक है तो slope निकालके हम लोग यहां क्या कर सकते से calculate कर सकते हैं ठीक है जेनरली क्या हता है बच्छो स्लोब जो हम लोग निकालते हैं वो क्या है यह जैसे जो reading ले लेंगे यहां से उपर यह reading कितना कर गया आप देखो 25 है यहां से यहां तर जो reading है वो हता है ले ले लते हैं टिक है थैंक यू चिल्जन फर वाचिंग इस वीडियो तो